Good morning dear students, welcome to our PG class. So students, today subject is Hindi. Topic is बीच में छूटा हुआ अक्षर भरिए। ओके, बट इससे पहले क्या करना होता है, आपको C W and date mention करनी होती है। Okay, today's date is twelfth of January two thousand twenty two and the day is Wednesday, that means बुधवार। Spelling is W E D N E S D A Y. Okay, चलिए स्टार्ट करते हैं। हेडिंग इज़ बीच में छूटा हुआ अक्षर भरिए। हमने आपको फर्स्ट क्लास में, सॉरी फर्स्ट वीडियो में आपको बताया था आ से आह तक, ठीक है, लर्न करवाया था और राइट करवाया था। फिर हमने आपको सेकंड वीडियो में बताया था कि अक्षर से अक्षर मिलाइए, फिर आपने अक्षर ढूंढे थे और वही सेम अक्षर मैच किए थे। अब हम आपको बीच में छूटे हुए अक्षर भरिए, मतलब बीच में छूटे हुए अक्षर भरने हैं। हम आपको बार बार स्वर से रिलेटेड क्वेश्चन इसलिए करवा रहे हैं ताकि आपको ये आ से आ तक के सारे स्वर अच्छे से लर्न हो जाए और अच्छे से समझ में आए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे जो लिखे हैं हमारे स्वर, तो मैंने इनको लाइन से नहीं लिखा है, मैंने इनको ऊपर नीचे इधर उधर करके लिखा हुआ है, ताकि जब आप ढूंढो, आगे का पढ़ो, तो आपको दिमाग में मतलब तुरंत आ जाए कि हाँ, बड़े आ के बाद ये आता है, ए के बाद ये आता है, बड़ी ई के बाद ये आता है। क्योंकि लाइन से तो सबको लर्न होता है, बट अगर बीच बीच में पूछेंगे तो वो बहुत ही कम लोगों को लर्न होता है ना, उसके बाद क्या आता है। इसलिए हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपकी स्वर में बहुत ही अच्छी पकड़ हो जाए। ओके, तो लेट्स स्टार्ट. पहला है छोटा आ। क्या बना है ये? छोटा आ। अब छोटा आ के बाद क्या आता है? छोटे आ से अनार, फिर क्या आता है? बड़े आ से आम ना, तो हम यहाँ पे लिखेंगे बड़ा आ। ऐसे ही तो बनता है बड़ा, ऐसे बनता है नहीं, ये भी छोटा है। अब इसमें जब बड़े आ की मात्रा लगाएंगे तो ये हो जाएगा बड़ा। तो हमें ऐसे ही यहाँ पे लिखना है बड़ा आ, फिर उसके बाद आती है छोटी। ओके, इसी तरह सेकंड नंबर करेंगे। सेकंड नंबर में है छोटा ऊ। क्या बना है ये? छोटा ऊ। अब छोटे ऊ के बाद क्या आता है? जैसे कोई कोई छोटे बच्चे लाइन से बनाते हैं, जैसे अगर आपको नहीं आए छोटे ऊ के बाद क्या आता है तो आप स्टार्टिंग से पढ़ सकते हो। छोटे आ से अनार, बड़े आ से आम, छोटी सी इमली, बड़ी सी ईख, फिर छोटे ऊ से उल्लू, फिर क्या आता है इसके बाद बड़े ऊ से ऊन। तो आप स्टार्टिंग से भी पढ़ सकते हो। अगर आपको छोटे ऊ के बाद ऐसे डायरेक्ट ना आप समझ में आए तो आप स्टार्टिंग से पढ़ सकते हो।
ये हो गया बड़े ऊ से ऊन, फिर री से ऋषि, ओके। अब नेक्स्ट है, ये क्या है? छोटी ई है कि बड़ी ई? बड़ी ई है ना, क्योंकि इसमें मात्रा लगी है, देखिए। तो बड़ी से ई, फिर उसके बाद क्या आता है? छोटे ऊ से उल्लू, ठीक है, छोटे ऊ से उल्लू, फिर ये लिखा है बड़े ऊ से ऊन। नेक्स्ट है, ये क्या है? बड़ा, बड़े आ से आ, फिर बड़े आ से के बाद क्या आता है? छोटी से इमली, फिर लिखा है बड़ी से ई। इसी तरह नेक्स्ट करेंगे, ए से एड़ी, फिर क्या आता है? एड़ी के बाद क्या आता है? ऐसे ऐनक। ये ऐसे ऐनक लिखा है क्या? नहीं, ये भी ऐसे एड़ी है, इसमें मात्रा लगाएंगे। ये हो गया ऐसे ऐनक। फिर उसके बाद ओ से ओखली। नेक्स्ट है ऐसे ऐनक। अब इसके बाद क्या आता है? उसे ओखली ना हमने यहाँ पे पढ़ा था, तो हम लिखेंगे ओ से ओखली। ओ से ओखली के बाद क्या आता है? औ से औरत। नेक्स्ट है हमारा री से ऋषि। री से ऋषि के बाद क्या आता है? ए से एड़ी। तो लिख देंगे ए से एड़ी, ऐ से ऐनक। फिर क्या लिखा हुआ है? औ से औरत लिखा है ना, औ से औरत बना है ना, औरत। औ से औरत के बाद क्या आता है? अंग से अंगूर। अंगूर के बाद क्या लिखा है ये? आहा, ठीक है, आहा माने कुछ नहीं। फिर है ये ओ से ओखली। ओ से ओखली के बाद क्या आता है? औ से औरत। तो यहाँ लिखेंगे औ से औरत। फिर अंग से अंगूर तो लिखा ही है। नेक्स्ट है छोटी ई, छोटी से इमली, फिर क्या आता है? बड़ी से ईख। छोटे ऊ तो लिखा ही है। फिर बड़े ऊ से ऊन, री से ऋषि, और ए से एड़ी लिखा हुआ है। तो आपको ऐसे ही क्लास वर्क करना है, आपको अपने ब्रदर एंड सिस्टर की हेल्प से ये वर्क लेना है एंड आपको बीच में छूटे हुए अक्षर खुद से पहले पढ़ने हैं आपको स्वर, फिर बीच में जो छूटे हुए अक्षर है ना तो वो आपको खुद से फिल करने हैं, ओके। और होमवर्क में आपको आ से आहा तक लर्न करके एक वीडियो बनाना है, या तो फिर आप एक वॉइस मैसेज भी कर सकते हैं ग्रुप में, ओके। आ से, जिसमें आपको आ से आ तक सारे स्वर सुनाने हैं, okay. Thank you, have a nice day.